मंच पर उपस्तित बेनिवाल बैसाब, उमीज जी बैसाब, पुखराज जी और अतितिगन आपको मेरा साधर परणाम सामने जो भाई बेन बेठें उनको भी मेरा साधर परणाम और सबसे पहले मैं कहूंगी कि तेजा जी महाराज की राम सापीर बाबा की आज हम लोग यहां सत्ता परव्यतन यात्रा तो मैं आज मेरे को एक मिनट का टाइम मिला है पर मैं आप पांच मिनट बोलूंगे बहुत जरूरी बाते बतानी हैं आपको और वो बाते ऐसी है जो समाज को कलंकित करती है जो समाज को कलंकित करती है और सरकार पर ऐसे निसान या सवाल अंगुली उठाती है कि क्या कर रही है सरकार आप लोग मुझे फोलो करते हो आप लोग देखते हो मेरा एक सोसल मीडिया पर मामला है जिसमें मेरा फर्जी पेज बनाया हुआ है और फर्जी पेज पर असली मूवी चलती है गंदी गंदी पिच्रे चलती है आप लोगों के निवेदन किया मैं लोगों से भी निवेदन कर चुकी हूँ बहुत सोसल मीडिया पर भी बोल चुकी और जब मैं सुरक्षित नहीं हूं तो आप लोग कैसे सुरक्षित होंगे और यह फैसला मैंने इसलिए भाई साब के पास आई हूं कि यह सब की सुरक्षा करते हैं इनके लिए जातिवाद बिल्कुल सब्द नहीं है उनके लिए आप भाई हो और सब सर्वे समाज एक तरफ ह और फिर चत्तिस की सब्रस्राइस कोम के लिए काम करते इस से बड़ा बड़पन क्या होगा जो खुद अपने मूझ से कभी नहीं बोला कि मैं तुमारे लिए क्या कर रहा हूँ संसद में आपके लिए आवाज उताते हैं जब मैं सुरक्षित नहीं हूँ बेटियां सुरक्षित नहीं है किसान सुरक्षित नहीं है नव्युवा सुरक्षित नहीं है आये दिन अत्याचार होता है आये दिन गटनाए होती है इस पे लगाम नहीं लगी जारी तो क्यों ऐसी सरकार के पीछे बंद के रहना है नहीं रहना ऐसी सरकार के पीछे बाई को सपोर्ट करो बाई साब को सपोर्ट करो राजस्तान में ऐसा इतिहास बनाओ बाई साब कहते हैं कि तीसरे नंबर पे चल रही है यह बाई साब का कहना है आप तो जनता हो अपनी नजर से देखते हो RLP No.1 पे चल रही है उसका रीजन एक है कि जो इंसान सरकार को टारगेट कर सकता है उसको अंगुली उठा सकता है उसको गलत और सच की पहचान करा सकता है वो सरकार कभी 30 नंबर में नहीं हो सकती वो अंबेशा एक नंबर पे है सरकार किसी का क्या फैसला करेगी हमारी अदालत तो यहां लगती है बैसाब के पास लगती है हम आते हैं दुख सुक में इनके पास मैं बईसाबãyãy यह हो गया भाई साब क्या भी कभी तक आपकी सुनवाई नहीं हुई कि बोलो हुई है ना तो इस बार भाई साब को ही लाना है आदे से जादा पिचेतर परसेंट अगर किसी चीज में योगदान है तो वो किसान का है अर्द्रवस्ता में यह सबसे बड़ा कारण है कि सरकार इसको दबा एसे ही नहीं बड़ा जय जवान तो कहीं न कहीं किसान आगे है मैं भी एक ड्राइवर की बेटी हूं किसान की बेटी हूं और मैं आज यहां खड़ी हूं तो आप सोचो स्ट्रगल करके आगे पहुंशता है यहां पे कितने लोग आगे कितने लोग चले गे आपके गुडा मलानी में और कितने परिवतन हो गए जब पिचेतर साल से परिवर्तन नहीं हुआ तो अब भी उमीद मत रखड़ा कि कुछ परिवर्तन हो जाएगा और परिवर्तन जभी संभव है जब आर एलपी आएगी लोग तांत्रिक पार्टी आएगी मैं खिलाडी हूँ मैं कहती थी कि मेरा इस चीजों से कोई दूर दूर का संपर्क नहीं है मैं राजनीतिक से मेरा कोई इंट्रेस्ट नहीं है पर कहीं न कहीं है आपकी बेहन उत्पिडन तो हुई है ना यातनाए तो जेली है ना और इतनी गंदी यातनाए जो बदनाम करने क काम करती है देश का नाम रोसन क्या गाजस्तान का राम रोसन क्या क्या मिला एक छोटा सा पेज तो बंद नहीं हुआ वो क्या आपकी सुरक्षा करेंगे क्या बेटी को सेफ करेंगे क्या बेटी बढ़ाएंगे क्या बेटी बचाएंगे और बचाएंगे तो ऐसी चीजों के लिए बचाएंगे बिल्कुल नहीं बचाएंगे इसी चीजों के लिए आपकी आपके घर में बच्चे मैं तो कहते हूं इंटरनेशनल स्कूल में पड़े देश का नाम रोसन करे समाज का नाम रोसन करे बेटियां हर फिल्ड में आगे जाए किसानों को हक मिले नव युवा क पत्वे बिठाओगे कल से एक चीज है मुझसे जो लोग मुझे पूरे वर्ल्ड में फोलो करते हैं मेरी फेस्बुक पर जाओ इतने मेसेज पड़ें कि मैडम उत्तरपरदेश MP मुंबई जहां जहां से कहते हैं मैडम आपकी पार्टी हम भी जोइन करना चाहते हैं तो यह अपना सोबागे हैं कि राजस्तान से बहुर तक पार्टी को जानते हैं कि आरेलपी पार्टी है और बहुत अच्छा काम कर रही है इस बार मुख्य मंत्री बढा दो अगली वार में वादा करती हूं पूरे भारत का वेमन करूंगी और भाई साब को परदान मंत्री को और अगली वार पूरे भ्रमन काम करेंगे और भाई साब को परदान मंत्री की गदी पे बिठाके ही रहेंगे के ते कpine के इतनी भीड आई थी बीड़ के तनी भीड आयए थी जो हम लोग इकटे हुआ है ना हम तो सिरफ राजस्तान के है जब बार के लोग यहां के सबाह करते हैंना कानग्रेश बिजेपी तो आदी से जनता बाहर आ जाती है बाहर जी आ जाती है क्यों आ जाती है आप लोगों का माइंड डायेट करने के लिए और भाई बीजेपी के पास इतने निता है कांग्रेश के पास इतनी जनता है कुछ नहीं है काटू शाम जी में कांड भुआ था बसे बरके आई थी ओरतें कितना गुस्सा करी थी क्या कह रही थी एक औरत करी थी बाप काना माने लिया यो पाणी प्यूं नहीं कौन छोड़ी बस रोकी कौन है तो इस तरह ओरतों को टारगेट मत बढ़ाओ ओरतों को टारगेट करके कभी मेरे को नहीं बोला कि प्रिया तुम ऐसे बोलो प्रिया तुम ऐसे बोलो मैं जो बोलती हूँ खिलाडी हूँ दिमाख में मेरे कुछ नहीं है जो बोलती हूँ दिल से बोलती हूँ और जो दिल से बोलता है वो हमेशा करके दिखाता है कभी जिंदगी में सोक नहीं है BMW में सोचति हूं सो रुपए मिट्रवाड कपड़ा लाऊंगी सो रुपए की टीशेट पहनूंगी तो उसको ब्रांड मैं बनाऊंगी ब्रांड को नहीं पहना वीजेपी कांग्रेस में जाके आपको उसका हिस्सा नहीं बना हिस्सा बैस आपको बनाओं अपनी जिंद्गी का अपनी सत्ता का वे मुख्यमंत्री पद का